So electrolysis of water. So इस एक्टिविटी में हम लोग परफॉर्म करेंगे Electrolysis Of Water. इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए तो उसके बारे में बता दूं ज़रा। तो यहाँ पे हमें एक ऐसी बैटरी चाहिए, ये 9 वोल्ट की बैटरी है, 9 वोल्ट बैटरी, और इसको हम लोग मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है। ये किसी भी अच्छे इलेक्ट्रिकल शॉप पे जाओगे और बोलोगे 9 वोल्ट की बैटरी प्रोवाइड करें तो आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो ये एच डब्ल्यू बैटरी भी बोली जाती है इसको। और अगर आपके पास ये बैटरी नहीं है तो दो पेंसिल सेल, दो पेंसिल सेल होगा वो भी चलेंगे। दो पेंसिल सेल को आप बैटरी बना सकते हो। दो पेंसिल सेल जो रिमोट में होती है उसको ऐसे ऐसे ज्वाइन कर देंगे, ऐसे ऐसे ज्वाइन करके यहाँ पे एक अटैच कर देंगे, एक स्टिकर साट देंगे यहाँ पे, और यहाँ से एक वायर निकाल देंगे, यहाँ से एक वायर निकाल देंगे, तो ये निगेटिव है और ये पॉजिटिव है। इनफैक्ट ये, ये जो ठुंडी निकला होता है उसको पॉजिटिव टर्मिनल बोलते हैं, और यहाँ पे लिखा भी होता है, और ये निगेटिव होता है। तो ये भी यूज कर सकते हो। मैं ये यूज कर रहा हूँ। और ये उसके होल्डर हैं जिसके जो इसको आसानी से हम लोग इसमें फिट कर सकते हैं। ऐसे दो तार निकल जाता है, कनेक्ट कर दिए दो तार, दो वायर कनेक्ट कर दिए इससे, तो ये आसान रहता है करने में। ओके, उसके बाद हमें क्या चाहिए, एक ऐसी ग्लास चाहिए, एक ऐसे कप चाहिए। आ, एक आपके पास कोई भी कप हो तो चलेगा, सिर्फ ये ध्यान रखना है ये प्लास्टिक का हो या ग्लास का हो, और भी कोई भी चलेगा अगर कप। और एक ग्लास हमें पानी चाहिए, एक पानी ले लेंगे, आधे ग्लास ले लेंगे, आधा ग्लास ले लेंगे, और थोड़ी सी पानी, ये टैप वाटर है, नल की जो पानी होती है वो आप यूज कर सकते हो, या कल की पानी होती है उसको भी आप यूज कर सकते हो। और इसको मैं इसमें थोड़ा सा इंसर्ट कर दे रहा हूँ, ठीक। तो इतनी हमें पानी चाहिए। और फिर हमें क्या चाहिए, दो ऐसे ऐसे कांटी चाहिए, दो ऐसे ऐसे कांटी चाहिए, नेल, और इससे हम लोग परफॉर्म करेंगे Electrolysis Of Water को, Electrolysis Of Water को। और अगर आपके पास कांटे के जगह पे आप पेंसिल भी यूज कर सकते हो। तो परफॉर्म करते हैं इस एक्टिविटी को। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस कांटे को दो छोटे-छोटे वायर से, ये वायर हैं हमारे हाथों में, तो वायर से टाइटली फिट करना है, कांटे को बांधना है कांटे को। तो इस, इस नेल को मैं फिट कर रहा हूँ मैं, तो ध्यान में ये रखना है कि ये टाइटली फिट होना चाहिए। अगर टाइटली फिट नहीं होते हैं तो हमारे जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो है, जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आते हैं। तो लूज नहीं होना चाहिए कहीं भी, कोई भी कनेक्शन लूज नहीं होना चाहिए। घरों में भी कोई भी कनेक्शन लूज नहीं होना चाहिए, टाइटली होना चाहिए। घरों के भी कनेक्शन करते हैं हम लोग, घरों में बिजली सप्लाई होती है ना, उसकी भी टाइटली होती है। तो यहाँ पे इस, इस जो नेल है, यहाँ से दो, दो वायर है ना, दो नेल को मैं जोड़ दे रहा हूँ इस वायर से, इस यहाँ पे जोड़ दे रहा हूँ, ब्लैक को ब्लैक से जोड़ रहा हूँ और इसको हम लोग बोलते हैं जो ब्लैक होता है ना, निगेटिव होता है, यहाँ पर देख सकते हो ब्लैक जो जिससे जुड़ा होता है, ये जो होता है ब्लैक, ये ब्लैक जो होता है निगेटिव, हमारा ब्लैक जो है निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा हुआ है, बैटरी के निगेटिव वाले सिरे से जुड़ा हुआ है, बैटरी के निगेटिव वाले सिरे से ब्लैक जुड़ा हुआ है, और पॉजिटिव वाले से रेड जुड़ा हुआ है, जो हम फाइनली अब जो है ब्लू जुड़ जा रहा है, ब्लू जो अब जुड़ रहा है उससे, ठीक, ब्लू जुट रहे हैं अब इससे, ब्लू जुट रहे हैं अब इससे। तो अब बहुत सिंपल है, इस, इस जो ये जो दो कांटी होते हैं ना, जो नेल है ना, इसका नेम हम लोग अब कहते हैं, जब इसमें बैटरी को जोड़ देते हैं तब इसका नाम हम लोग देते हैं इलेक्ट्रोड। तो ये हमारे पास दो इलेक्ट्रोड हैं, बहुत सिंपल। अगर दो कंडक्टिंग रॉड है, उसको अगर हम लोग कंडक्टिंग रॉड को अगर हम लोग जोड़ देते हैं बैटरी में, तो उस दो जो कंडक्टिंग रॉड होते हैं उसका नाम देते हैं इलेक्ट्रोड। और जो रॉड, जो रॉड जो हमारा निगेटिव टर्मिनल से जुड़ा होता है, बैटरी के निगेटिव टर्मिनल से, उसको हम लोग नाम देंगे कैथोड। तो ये हमारा कैथोड है, ब्लैक वाला जो है कैथोड है। बस सिंपल है, बहुत ईजी है, नेमिंग है, बस नेमिंग है, बहुत ज़्यादा भारी नहीं है। कैथोड है और ये एनोड है, ये एनोड है, कैथोड और एनोड, कैथोड और एनोड, ये कैथोड और ये एनोड, और इसको दोनों के दोनों इलेक्ट्रोड हैं, दोनों के दोनों इलेक्ट्रोड हैं। अब मैं थोड़ी सी इसमें जो है कॉमन साल्ट डिजोल्व कर दूंगा ताकि ये जो वाटर हो जाए थोड़ी सी कंडक्टिंग हो जाए। तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी कॉमन सॉल्ट डिजोल्व कर दे रहा हूँ, ज़्यादा मात्रा में नहीं डिजोल्व कर रहा हूँ, थोड़ी सी डिजोल्व कर रहा हूँ और कॉमन सॉल्ट डिजोल्व कर दे रहा हूँ। और थोड़ा सा मैं इसको चला दे रहा हूँ एक चम्मच से, ऐसे चम्मच होंगे तो चला देना। और चला देने के बाद ताकि ये पूरी अच्छी तरह से डिजॉल्व हो जाए, राइट। तो डिजॉल्व हो जाए तो थोड़ी सी वाटर जो होती है अच्छी। अभी हम लोग ये जो परफॉर्म कर रहे हैं एक्टिविटी जो है Class 8 की है, एक्टिविटी है, तो इसमें अंदर में क्या होता है हम लोग इसके बारे में भी बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। इलेवेंथ ट्वेल्थ की क्लासेस में हम लोग इसके अंदर में कैसे चीज़ें होती हैं उसको बहुत अच्छी तरीके से सीखेंगे। अभी के लिए हम लोग सिंपली अंदर में कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, इस पे ही ज़्यादा फोकस करेंगे। कुछ निकल रहे हैं, कुछ हो रहे हैं क्या, उसको देखेंगे, अंदर क्यों हो रहे हैं, कैसे हो रहे हैं। और इसको थोड़ा सा कांटी जो है ना, नेल है ना, इसको थोड़ा सा सैंड पेपर से हम लोग थोड़ा सा घिस देंगे, कंडक्टिंग थोड़ा सा वो ऐसे जंग लग रहा है, रस्टेड होता है, वो काम नहीं करते, एक्सपेक्ट हमें जो एक्सपेक्टेड रिजल्ट जो हम चाहते हैं वो नहीं देता है कभी कभी, जंग लगे हुए कांटी जो होते हैं। तो हम लोग थोड़ा सा इसको रब कर दे रहे हैं सैंड पेपर से, ठीक। अब मैं इसको इस दो नेल को, इस दो नेल को इसमें डाल दे रहा हूँ, ठीक। दो नेल को इसमें डाल दे रहा हूँ, यहाँ से एकदम फिट है, यहाँ से फिट है, दो नेल को यहाँ पे डाल दे रहा हूँ। तो देखेंगे क्या होता है।
हाँ, तो देखो यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हो, मोबाइल में भी मेरे दिख रहे हैं, मोबाइल में भी मेरे दिख रहे हैं, बुलबुले छूट रहे हैं, बुलबुले छूट रहे हैं, बबल्स निकल रहे हैं, बबल्स निकल रहे हैं। तो काफ़ी बबल्स निकल रहे हैं, हमको तो बहुत ढेर सारे बबल निकलते हुए देख रहे हैं। इनफैक्ट हमको ढेर सारे बबल निकलते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे का, जो काले से जो जुड़ा हुआ है, जो, जो हमारा नेल जो है, कांटी जो है ब्लैक से जुड़ा हुआ है, वो ढेर सारे बबल निकल रहे हैं। तो ये बबल क्यों निकल रहे हैं? तो ऐसा इसलिए हो रहा है कि हमारा जो वाटर होता है वो दो चीज़ों से मिलकर बना होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। और जब हम लोग इस एक्टिविटी को करते हैं तो ये हमारे हमें दिखाता है कि हाइड्रोजन के बबल निकल रहे हैं, क्योंकि अंदर में कुछ गैस होंगे तभी तो बबल निकलेंगे। और वही कारण है कि बबल जो है यहाँ पर हमें हाइड्रोजन गैस के बबल निकल रहे हैं, हाइड्रोजन गैस के बबल निकलते हुए हमें दिख रहे हैं। तो हाइड्रोजन गैस की बबल यहाँ पे निकल रही है। और ये एक्टिविटी ये साबित करती है कि वाटर जो है यहाँ पे टूट रहा है, वाटर जो है टूट रहा है अपने जो हाइड्रोजन और एच टू ओ होता है वाटर का केमिकल फार्मूला, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में पड़ता है। तो इसको इनफैक्ट इस एक्टिविटी को हम लोग क्लास टेंथ में भी पढ़ते हैं और क्लास इलेवन ट्वेल्थ में तो अच्छी तरीके से पढ़ना है, बहुत सारी चीज़ों को लेकर पढ़ना है। तो यहाँ पे एक chemical effect of electric current है, chemical effect of electric current, उसकी ये एक्टिविटी थी class 7, तो class 7 के बाद ये एक्टिविटी थी। तो यहाँ पे NCERT के जो टीचर है कार्बन रॉड को लिए हैं। तो हमारे पास ये जो बैटरी जो होती थी ना, बैटरी पुराने ज़माने में जो बैटरी एक मोटी मोटी बैटरी आती थी, तो एक्चुअली जो उसमें जो बाहरी लेयर रहती थी कागज़ की रहती थी, तो उसको आसानी से हम लोग फाड़ सकते थे और उसको टीयर कर सकते थे। और उसके बाद उसमें से अंदर से एक रॉड निकलता था, तो ऐसा रॉड निकलता था, तो उसको ग्रेफाइट रॉड बोलते थे या कार्बन रॉड बोलते थे। तो अब तो ऐसी बैटरी वैसे बैटरी आते नहीं है, तो हम लोग इसी से परफॉर्म कर रहे हैं ना, ये वाले बढ़िया है, ये वाले कांटी बढ़िया है उसके लिए। और नहीं तो इसके लिए अभी हम लोग ये तो करने के लिए तो इसको हम लोग को फाड़ना पड़ेगा, इस बैटरी को तोड़ना पड़ेगा और इस अंदर से दो रॉड निकालने पड़ेंगे। ये कैप है ना, कैप के साथ ऐसे निकलेगा, कैप के साथ ऐसे निकलेगा, कैप के साथ निकलेगा। तो इसको ऐसे कर सकते हो। इस एक्टिविटी को विकीपीडिया पे एक आर्टिकल है, आप ऐसे भी कर सकते हो, दो पेंसिल लगा सकते हो, दो पेंसिल ऐसे लगा सकते हो और पॉजिटिव निगेटिव से जोड़ सकते, नाइन ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी जोड़ सकते हो और ऐसे भी कर सकते हो। लेकिन हमने जो है इस वाले को नहीं देखा, इस वाले से यूज नहीं किया, ऐसे नहीं किया है। पेंसिल, दो पेंसिल की जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे भी आपको छीलने पड़ेंगे, यहाँ पे भी छीलने पड़ेंगे, नीचे भी छीलने पड़ेंगे, नीचे भी चलने पड़ेंगे। और ये जो रॉड होता है कार्बन रॉड, ये इसको ग्रेफाइट रॉड बोलते हैं, ये कंडक्टिंग होता है। तो हमने तो सिंपल ये कांटी से यूज किया है, कांटी को लेकर यूज किया है। तो आप ऐसे विकीपीडिया पे जो अभी मेरे टैब में देखे उस तरीके से भी परफॉर्म कर सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ पे निकल रहे हैं, ये बबल निकलते जा रहे हैं, कंटिन्यूअसली बबल बन रहे हैं, कंटिन्यूअसली बबल रहे बन रहे हैं। तो एक बार मैं थोड़ा सा इसको निकाल लेता हूँ ना, निकाल लेता हूँ। देखो अभी बबल नहीं बन रहे हैं, अभी बबल नहीं बन रहे हैं। अब देखो फिर धर रख रहा हूँ तो बबल आ रहे हैं, बबल वहाँ पे कुछ दिख रहा है आपको? हाँ, मोबाइल में भी दिख रहा है, बबल दिख रहा है, बबल दिख रहा है, ठीक। तो यहाँ पे फिर निकाल ले रहा हूँ तो कुछ नहीं हो रहा है, कुछ वाटर में नहीं हो रहा है। और जैसे ही इसके पास रख रहा हूँ तो हमें बहुत सारी हरकतें देखने को मिल रही है। तो ये जो है बबल, ये हाइड्रोजन गैस होता है।